Mission Shikshan Samvad, दैनिक नैतिक प्रभात, दिनांक तीन अक्टूबर वर्ष 2024 दिन गुरुवार। बाल कहानी पुरस्कार। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी पुरस्कार। माँ, ये देखिए मैंने कागज़ का घर बनाया है, कल क्राफ्ट वर्क है। मैं जाकर मैम को दिखाऊँगा, फिर मुझे पुरस्कार मिलेगा। मेरी मैम ने बताया था कि सब लोग घर से बनाकर लाना, जिसका सबसे अच्छा होगा उसे पुरस्कार मिलेगा। माँ, आप बताएँ, ये घर अच्छा बना है कि नहीं? बहुत अच्छा बना है सोनू बेटा, ये तुम्हारा घर। अब हाथ मुंह धोकर खाना खा लो। जब से स्कूल से तुम आए हो तब से इसे ही बना रहे हो। रात हो गई है, अब खाना खाकर सो जाओ। ठीक है माँ, आप खाना लगा दीजिए, मैं मुंह हाथ धोकर आता हूँ। पर माँ, ये तो बताएं कि इसे मैं कहाँ रख दूँ जिससे ये घर सुरक्षित रहे, क्योंकि कल सुबह ही इस घर को स्कूल ले जाना है। तुम फिक्र न करो बेटा, मैं इसे अलमारी में रख देती हूँ। जब तुम स्कूल जाने लगोगे तब मैं अलमारी से निकाल कर दे दूंगी। सोनू जल्दी से हाथ मुंह धोकर खाना खाने बैठ जाता है। खाना खाने के बाद सोनू सो जाता है। सुबह उठते ही तैयार होकर अपने हाथ से बनाए हुए घर को लेकर स्कूल की ओर खुशी खुशी चल पड़ता है। रास्ते में उसे उसका दोस्त मोनू मिल जाता है। वह सोनू से कहता है, दोस्त तुम थक गए होगे, लाओ मैं इस खूबसूरत घर को अपने हाथ में ले लेता हूँ। मैंने भी बनाया है, पर वो मेरे बैग में है, तुम्हें स्कूल पहुंचकर दिखाऊंगा। दोनों बातें करते करते स्कूल के अंदर दाखिल हो जाते हैं। मोनू के हाथ में सोनू का घर है। सभी लोग देखकर मोनू की तारीफ करने लगते हैं। मोनू सबको धन्यवाद बोलने लगता है। इससे पहले कि सोनू सच्चाई बताने का प्रयास करता, मोनू जल्दी से मैम के हाथ में घर देकर अपना नाम बता देता है और कहता है, मैंने बहुत मेहनत से इसे बनाया है। सोनू ये सब देखकर बहुत दुखी होता है और रोने लगता है, पर कुछ बोल नहीं पाता है। कक्षा में सोनू को डांट भी पड़ती है कि एक तो तुम बनाकर नहीं लाए, ऊपर से रो रहे हो। फिर भी सोनू कुछ कह नहीं पाता है। कुछ देर बाद मोनू को पुरस्कार मिल जाता है, वह खुशी से झूम उठता है। इसके बाद खेल के पीरियड में सोनू चुपचाप एक किनारे बैठ जाता है। मोनू उसी के सामने कुछ मित्रों के साथ हंस हंस कर फुटबॉल खेलने लगता है। मोनू फुटबॉल खेलते समय अचानक गिर जाता है। उसके पैर से खून निकलने लगता है। मोनू के गिरते ही सभी मित्र हंसने लगते हैं। तभी सोनू दौड़कर मोनू को उठाता है। उसके पैर से खून निकलता देखकर वह जोर से चिल्लाकर सभी टीचर्स को बुलाता है। टीचर्स आकर मोनू को प्राथमिक चिकित्सा से उपचार करते हैं। सोनू का अपनापन देखकर मोनू पश्चाताप के आंसू रोने लगता है और सोनू को गले लगाकर माफी मांगता है और खुद ही सभी टीचर्स को बता देता है कि जो पुरस्कार आज मैंने पाया है वह छल करके पाया है। सच्चाई जानकर सभी आश्चर्यचकित हो जाते हैं। सच्ची भावना से मोनू के माफ़ी मांगने पर सभी मोनू को माफ़ कर देते हैं।
सोनू को पुरस्कार मिल जाता है। सोनू बहुत खुश हो जाता है। घर आकर माँ से अपनी खुशी बताता है। माँ गले लगाकर मोनू की खुशी दोगुना कर देती है। संस्कार संदेश सच्चाई में बहुत ताकत होती है। वह किसी न किसी प्रकार से सामने आ ही जाती है। आज की बाल कहानी की लेखिका हैं शमा परवीन, बहराइच, उत्तर प्रदेश। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, जनपद फतेहपुर। संकलन टीम Mission Shikshan Samvad, नैतिक प्रभात। तो बच्चों, आज की बाल कहानी से आपने क्या सीखा? और हाँ, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। और हाँ, कल फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।